नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में UPPCL TG2 का एग्जाम होने वाला है और कंप्यूटर के सेशन में पास होना जरूरी है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपके लिए कंप्यूटर के कुछ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो एग्जाम के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो भी दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर क्लासेज आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के अपने सीधे पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है, किस कंप्यूटर भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे, कोबोल का यूज किया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि अंग्रेजी भाषा में समान उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा है, वो भाषा कौन सी है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें बताओगे कि कोबोल होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि मदरबोर्ड में कंपोनेंट के बीच इंफॉर्मेशन के माध्यम से ट्रेवल करता है, तो कौन ट्रेवल करता है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे बस ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कंप्यूटर का मुख्य पटल क्या कहलाता है? तो जो कंप्यूटर का मुख्य पटल होता है उसे मदरबोर्ड कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक्सेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम कंप्यूटर से जुड़े हैं उसे क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उसे पोर्ट कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर में आईबीएम का पूरा नाम क्या है? तो आईबीएम का पूरा नाम कह रहा है क्या हो गया international business machine, option number C सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। कह रहा है कि विशेष प्रकार के संगीत उपकरणों को साउंड कार्डों से प्रयोग सा पोर्ट जोड़ता है, कौन सा पोर्ट ऐसा होता है जो जोड़ता है? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओगे, एम I D I होता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि संपूर्ण कंप्यूटर प्रणाली के लिए संप्रेषण नियंत्रण करता है, तो कौन नियंत्रण करता है? बताओगे मदरबोर्ड, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है डिस्क को पढ़ने के लिए प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डिस्क ड्राइव होता है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट थीन प्लेट या बोर्ड को कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? तो बताओगे सर्किट बोर्ड कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक्सपेंशन कार्ड किसमें इंसर्ट किए जाते हैं? तो किसमें इंसर्ट किए जाते हैं? बताओगे स्लॉट में जो है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सीडी से आप क्या समझते हैं? तो सी सीडी से आप क्या कर सकते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बताओगे पढ़ और लिख दोनों सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? तो ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण कौन सा है बताओगे डिजिटल वर्टाटाइल डिस्क होता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कौन सा डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच अंतर को समझा समझ सकती है? तो कौन सा डिवाइस होता है बताओगे, सॉरी दोस्तों बत बताओगे माइक्रो प्रोसेसर होता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डीवीडी का उदाहरण है, तो डीवीडी का उदाहरण क्या है? तो बताओगे कि डीवीडी का उदाहरण जो है ऑप्टिकल डिस्क है।
ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर का मुख्य मेमोरी क्या कहलाती है? कंप्यूटर की जो मुख्य मेमोरी होती है उसे क्या कहते हैं बताओगे? इनमें से सभी आंतरिक मेमोरी, प्राथमिक, प्राइमरी, ये सभी होती है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है डिस्क को ट्रैक और सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस इसमें बताओगे फॉर्मेटिंग कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से क्या स्टोर डिवाइस का उदाहरण नहीं है? स्टोरेज डिवाइस का कौन सा उदाहरण नहीं है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा रैम नहीं है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि फाइल सिस्टम अस्थायी रूप से संग्रह कर सकता है, उसे क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे उसे सेकेंडरी कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डीवीडी क्या है? तो डीवीडी क्या है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे कि डिजिटल वीडियो डिस्क है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सीपीयू के लिए सामान्य गणितीय परफॉर्म्स करता है तो कौन करता है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा A L U, option number D सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब वो वो जो डॉक्यूमेंट होता है अस्थायी रूप से स्टोर होता है, तो ये बताना है कि कहाँ पर स्टोर होता है। ऑप्शन नंबर बी रैम में स्टोर होता है, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर का मुख्य मेमोरी क्या कहलाता है? तो जो कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है उसे भीतरी मेमोरी कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? तो जो फ्लॉपी डिस्क होती है किससे संबंध रखती है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे कि एक्सटर्नल से, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, रैम किस प्रकार की मेमोरी है? तो रैम किस प्रकार की मेमोरी है, इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे मुख्य मेमोरी है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन रैम नहीं है? इसमें बताओगे कौन सा रैम नहीं है, तो राइट आंसर बताओगे प्रेम जो है रैम नहीं है, बाकी नीचे के तीनों रैम हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सेल फोनों में किस प्रकार का स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण उपयोग किया जाता है, तो कौन सा होता है? तो बताओगे चेक होता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है, तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? प्राइमरी मेमोरी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है, वो कौन सा डाटा होता है? तो ऑप्शन नंबर डी रैम होता है, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क के अलावा अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो वो कौन सा होता है बताओगे? ऑप्टिकल डिस्क कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है, तो सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस कौन सी है बताओगे? फ्लैश है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर में मेमोरी में डाले गए कार्यों को प्रदर्शित करता है, तो कौन प्रदर्शित करता है बताओगे? मॉनिटर, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है गेम खेलना किससे आसान होता है, तो जॉयस्टिक से, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है सी टी आर एल शिफ्ट और अल्ट को कौन सी कुंजी कहते हैं? तो ये जो तीनों है इसको कौन सी कुंजी कहते हैं बताओगे? मॉडिफायर, ऑप्शन नंबर सी सही हो, ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, अधिकांश प्रोडक्ट्स में प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? तो पैटर्न को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बार कोड्स कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, ओ सी आर का पूरा नाम क्या है? ओ सी आर का पूरा नाम यहाँ पर बता रहा, पूछ रहा है, तो ओ सी आर का पूरा नाम क्या है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे optical character recognition, option number B सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो इसमें बताना है कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है, बताओगे टच स्क्रीन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा floppy disk, option number C सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? तो मॉनिटर के जो डिस्प्ले आकार को मापा जाता है उसे जो है डायगोनली के द्वारा मापा जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर में प्रिंटेड डायग्राम पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे सी स्कैनर होता है। अग, अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों को होमवर्क के लिए दिया जा रहा है। ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को होमवर्क कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और जो भी दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। क्लास को पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा। इसी के साथ में सेशन ही समाप्त करते हैं। नमस्कार।